नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शब्द और आज की इस वीडियो में हम फिर से बात करने वाले हैं हमारी यूनिट जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं जिसको Banking and Financial Institutions के बारे में। और आज के इस वीडियो में हम समझेंगे कि Commercial Banks क्या होते हैं, वाणिज्यिक बैंक क्या होते हैं और उनके फंक्शंस क्या होते हैं। और इसके अलावा हम देखेंगे कि कौन-कौन से अकाउंट्स जो है ये ऑफर करती हैं या फिर कोई भी बैंक जो है वो किस किस तरह के अकाउंट्स जो है वो ऑफर करती है खोलने के लिए। पब्लिक के वाइज होता है, डिपेंड करता है कि आप क्या हो और क्या करते हो, उस हिसाब से आपको अकाउंट्स खोलने के सुविधाएँ मिलेंगी। ठीक है, इससे पहले मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं, जहां पर हम बहुत सारी चीज़ें देख चुके हैं अभी तक, ओवरव्यू ले चुके हैं बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस का, Banking and Financial Institutions का। इसके अलावा हमने चार रेगुलेटर्स पढ़े थे जो थे R B I, SEBI, I R D I, P F R D A. इन सबको बताने का मकसद यहाँ पर ये होता है कि हम क्या-क्या देख चुके हैं और आपको क्या आगे पढ़ना है। अगर आपने कोई वीडियो मिस करी तो आप, आप आसानी से चेकआउट कर सकते हो, प्लेलिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हो। ठीक है, चलिए हम बात करते हैं Commercial Banks होते क्या हैं। तो Commercial Banks का जो रेगुलेशन होता है या मैनेजमेंट होता है वो किसके द्वारा किया जाता है। सबसे पहले आपको इस एक्ट के बारे में पता होना चाहिए। ये मैंने आपको एक्ट आरबीआई के वीडियो में भी बताया था। आरबीआई को इसी एक्ट के माध्यम से बहुत ज़्यादा पावर्स मिल गई थी। तो इसका नाम है banking and financial, banking and financial regulations act 1949, यानी कि उन्नीस सौ उनचास के आसपास ये एक्ट आया था और सैंतालीस के बाद हम जानते हैं कि देश आज़ाद हुआ था, उसके बाद में सारी चीज़ें पटरी पर आई थी। तो इसको, इसकी वजह से आरबीआई को बहुत ज़्यादा पावर मिली थी और आरबीआई इस, इसके माध्यम से जो है रेगुलेशन करता है। ठीक है, तो ये एक्ट लागू होता है सारे Commercial Banks के ऊपर या फिर सारे ही बैंक्स के ऊपर, ज़्यादातर बैंक्स के ऊपर लागू होता है। और Scheduled Commercial Banks होते हैं, आप सब जानते हैं। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि Scheduled Commercial Banks क्या होते हैं, जिनका नाम जो है second schedule of the RBI act 1934 के अंदर लिखा हुआ है। यानी कि आरबीआई एक्ट 1934 चौंतीस के अंदर जो जिसका नाम सेकेंड शेड्यूल में लिखा हुआ है, वो सारे आपके बैंक जो है वो शेड्यूल शेड्यूल्ड बैंक है। ठीक है, तो ज़्यादातर इंडिया में बैंक जो है वो शेड्यूल्ड बैंक ही हैं। तो इस तरह से इनका काम होता है। तो Commercial Banks होते क्या है बेसिकली, इनका मकसद ये होता है कि डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और उस डिपॉजिट्स को, को लोन या लेंड करना आगे जिसको ज़रूरत है उसको, या फिर बिजनेस होल्डर्स को, या फिर जिसको भी ज़रूरत है, जो भी बिजनेस करना चाहता है, जो भी एंटरप्रेन्योर है, जो भी ट्रेडर है, उनको ये जो है लोन वो प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पर इनका बेसिक मोटिव होता है कि प्रॉफिट कमाना, प्रॉफिट अर्न करना और आपको उस प्रॉफिट का कुछ हिस्सा इंटरेस्ट के रूप में दे देना। ठीक है, आपको या फिर जो भी डिपॉजिट होल्डर है, जो भी पैसा जमा करता है। ठीक है, तो ये चीज़ है, इसका बेसिक मतलब जो है Commercial Banks का यही है, वाणिज्यिक बैंक का सारा आ, काम यही है। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से अकाउंट्स जो है ये ओपन करने की सुविधा देते हैं। तो Types of Accounts जो होते हैं Bank accounts, उनमें आता है सबसे पहला अकाउंट होता है Current account. Current account या फिर उसको चालू खाता भी कहते हैं आप सामान्य भाषा में। तो सामान्य भाषा में चालू खाता जो होता है वो किसको खोलने की सुविधा मिलती है, जितने भी बिजनेस होल्डर्स हैं, ट्रेडर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन सभी को ये सुविधा मिलती है कि वो चालू खाता अपना खुला सकते हैं। यहाँ पर दो चीज़ें हैं आपको। सबसे पहली चीज़ तो ये है, आपको यहाँ पर कोई लिमिट नहीं होती कि आपको दिन में कितनी बार निकालना है पैसा, कितनी बार पैसा जमा करना है, यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर यह है कि आपको डिपॉजिट के ऊपर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, ब्याज नहीं मिलेगा, ज़ीरो इंटरेस्ट बेयरिंग अकाउंट होते हैं ये। और यहाँ पर और इंटरेस्ट नहीं मिलता है तो इसके अलावा यहाँ पर और सभी सारी सुविधाएँ मिलती हैं, जैसे ओवरड्राफ्ट की सुविधा है और क्रेडिट लाइन की सुविधा है, जो भी आपको यहाँ पर बिजनेस के लिए ज़रूरी है वो आपको सारी सुविधाएँ मिल जाती हैं। ठीक, इसके अलावा जो दूसरा अकाउंट होता है उसका नाम है सेविंग अकाउंट या फिर बचत खाता। बचत खाता नॉर्मली जो आम व्यक्ति होते हैं, जैसे हम और आप जैसे लोग हैं, वो आपका बचत खाता खुलवाते हैं या सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं। ठीक है, सेविंग डिपॉजिट अकाउंट खुलवाते हैं। उसमें सुविधा वही होती है जो आप नॉर्मली करते हो, आप दिन में एक दो बार डाल सकते हो पैसा, यहाँ पर लिमिट होती है कुछ, दिन में कई बार नहीं डाल सकते हो, कई बार निकाल नहीं सकते हो। ठीक है, एटीएम से तो निकाल सकते हो, एटीएम में भी लिमिट है। ठीक है, बहरहाल, और यहाँ पर आपको इंटरेस्ट मिलता है, और कुछ एक डिसेंट अमाउंट का इंटरेस्ट मिलता है, जिससे आपको आपको अपना पैसा जो है वो सेफ लगता है और सिक्योर लगता है, और आपको लगता है कि हाँ आपका पैसे की ग्रोथ भी कुछ हद तक हो रही है। ठीक, और यहाँ पर सेविंग अकाउंट में बहुत सारे टाइप्स के अकाउंट्स हैं, जैसे कि ज़ीरो बेस्ड अकाउंट है आपका, नो फ्रिल्स अकाउंट्स हैं, या फिर डिपेंड करता है कि आप क्या करते हो उसके हिसाब से आपका जो है सेविंग अकाउंट उसके भी टाइप्स होते हैं। ठीक, वो मैंने यहाँ पर नहीं बताया है। जीरो बेस्ड अकाउंट बहुत सारे अकाउंट्स हैं, जैसे मिनिमम बैलेंस होता है, आपको कुछ रखना पड़ेगा, मिनिमम आपको इतना बैलेंस जो है मेंटेन करना पड़ेगा, उस हिसाब से आपके अकाउंट्स यहाँ पर डिफर करते हैं। लेकिन वो सारे होते ही हैं बचत अकाउंट, बचत खाते ही होते हैं। ठीक है, इसके अलावा दूसरा जो तीसरा अकाउंट है आपका, उसका नाम है Fixed deposit या Fixed deposit अकाउंट। ठीक, इसके बारे में आपको पता होगा, FD, FD लोग बुलाते हैं इसको, आ, इसको हिंदी में बोलते हैं शायद सावधि या आवर्ती कुछ जमा खाता बोलाते हैं, इसमें नाम मुझे इंग्लिश हिंदी में याद नहीं आ रहा है। ठीक है, सावधि और आवर्ती जमा खाता, ये दोनों RD और FD को ही बुलाते हैं। तो FD जो होता है वहाँ पर आपको एक मुश्त पैसा रखना पड़ता है मैच्योरिटी पीरियड के लिए, या फिर मैच्योरिटी पीरियड का मतलब होता है कि आपको इतने समय के लिए पैसा वो आपको लॉक इन करना पड़ेगा, वहाँ आपको इतने समय के लिए आपको पैसा रखना पड़ेगा वहाँ पर। और इसमें आपको फिक्स्ड रेट से जो एक निरंतर आपको क्या कहते हैं, एक फिक्स्ड रेट से आपको इंटरेस्ट मिलेगा उस पर, जैसे कि छः परसेंट है, आठ परसेंट, दस परसेंट, तो आपको उतना मिलेगा हर मैच्योरिटी पीरियड के बाद में। अगर आपको इमरजेंसी सिचुएशन में पैसा वो निकालना है तो आप निकाल सकते हो, लेकिन उसमें आपको इंटरेस्ट रेट कम मिलेगा, तो ये यहाँ पर एक दिक्कत होती है। ठीक, इसके अलावा जो RD होता है, RD में आपको एक मुश्त पैसा नहीं डालना पड़ता है, आप हर महीने पैसा डाल सकते हो, हर क्वार्टरली पैसा डाल सकते हो, फिर तीन महीने के बाद पैसा डाल सकते हो उसमें। तो इसमें भी आपको, लेकिन मैच्योरिटी पीरियड यहाँ पर भी होता है कि आपको तीन साल पाँच साल के लिए जो है RD बनानी पड़ती है। तो RD और FD में अंतर यह है कि आप FD में आपको एक मुश्त पैसा डालना पड़ता है और RD में आपको हर महीने या फिर हर क्वार्टरली आपको पैसा डालना पड़ता है। तो ऐसा है आपका FD और RD का मोटिव। इसके बाद में आता है तो आपका Salary Account और NRI Account. Salary account उन लोगों के लिए होता है जो सैलरीड हैं और एम्प्लॉयर के माध्यम से अकाउंट खुलाए जाते हैं। जैसे जहाँ पर आप जॉब करोगे और जो आपका एम्प्लॉयर होगा उसका टाइप होता है किसी Bank के साथ में, वो कर लेते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से, तो वहाँ पर ही आपको अकाउंट खुलाना पड़ेगा। वहीं पर आपकी सैलरी क्रेडिट होगी हर महीने एक से सात तारीख के बीच में, या फिर जहाँ पर भी जैसा रूल होता है एक से दस के बीच में आपको सैलरी मिल जाती है। ठीक है, ये टाइम होता है। तो उसी अकाउंट, उसी Bank अकाउंट में आपको अकाउंट अपना खुलाना पड़ेगा, तो वही आपका अकाउंट जो है Salary Account कहलाता है। ठीक है, इसमें कुछ खास बताने के लायक नहीं है। इसके अलावा आपका आता है NRI Account.
एनआरआई जो होते हैं वो आपके इंडियन ओरिजिन के लोग होते हैं या फिर जो इंडिया से बाहर, इंडिया के ही हैं और बाहर चले गए हैं वर्क करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, उनको यहाँ की बैंक सुविधा देती है कि वो अकाउंट अपना यहाँ यहाँ की ब्रांचेज में, यहाँ के अकाउंट्स में खुलवा सकते हैं और वहाँ पर पैसा जो हो जमा करेंगे वो किसी और करेंसी में होगा, तो यहाँ पर चीज़ें सुविधा मिल जाती है उनको पूरी तरीके से। और इन अकाउंट्स को हम NRI Account भी बुलाते हैं और इनका दूसरा नाम है Overseas Account. ठीक, तो ये आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ। बाकी जो आपके जो इंपॉर्टेंट चीज चार अकाउंट हैं, current account, saving account, FD और RD, यही चार अकाउंट आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ठीक, उम्मीद करता हूँ सारे सारे सारों के बीच में डिफरेंस जो है आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में इस वीडियो की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम देखने वाले हैं, इसका नाम है functions of functions of banks या फिर Commercial Banks या फिर कोई भी बैंक, जो भी Bank का फंक्शन होता है वो क्या होता है, बेसिक फंक्शन क्या होता है, बेसिक काम क्या होता है, कार्य क्या होता है, उसको देखेंगे। तो हम कार्य को दो भागों में बांट सकते हैं। आपके दूसरे पहले कार्य हैं आपके Primary Functions या फिर प्राथमिक कार्य। ठीक है, Primary Function या फिर प्राथमिक कार्य। ठीक, इसमें आपके दो कार्य आते हैं, दो काम होते हैं। एक्सेप्ट करना Deposits को, जैसे मैंने आपको बताया कि बैंक्स क्या करते हैं, बैंक्स करते हैं एक्सेप्ट Deposits. जो भी आपकी सेविंग्स है, जो भी आपकी डेली सेविंग्स है, हर महीने की सेविंग्स है, उसको एक्सेप्ट करते हैं डिपॉजिट के रूप में। आप पैसा अपना जमा करते हो, आप पैसा क्यों जमा करते हो, कस्टमर पैसा जमा क्यों करता है, उसको जो अपना पैसा जमा करता है क्योंकि उसको लगता है कि हमारा पैसा सेफ है Bank में। ठीक है, उसको ये भी पता होता है कि आपको इंटरेस्ट मिलेगा उसके, अगर आपका सेविंग अकाउंट है, FD है या फिर RD है, तो आपको उस पर कुछ इंटरेस्ट रेट मिलता है, ब्याज मिलता है आपको। आप अगर अपना अपना पैसा आपकी तकिए के नीचे रखते हो तो आपको पैसा बढ़ेगा नहीं, ग्रो नहीं करेगा। ग्रो करने के लिए आपको Bank में डालना पड़ेगा। ठीक, तो इसलिए आपका पैसा जो है डिपॉजिट करने की सुविधा कौन देती है, Bank देती है। कोई भी Bank होती है एक्सेप्ट करने की सुविधा देती है, आपका डिपॉजिट जो है एक्सेप्ट करते हैं वो लोग, और उसको वो लोग किसी थर्ड पार्टी को या फिर बिजनेसमैन को, किसी को भी लोन देते हैं, प्रोवाइड करते हैं। तो ये भी इनका Primary Function होता है। Primary Function इनका ये होता है कि ये जो उस Deposits को लोन के रूप में बांटते हैं, लोगों को बांटते हैं, ऐसा नहीं कि फ्री में बांटते हैं, जिनको ज़रूरत होती है, जो इंटरेस्ट रेट दे पाते हैं, Bank भी इंटरेस्ट चार्ज करती है जिनसे जिनको लोन देती है वो उनको इंटरेस्ट रेट चार्ज करती है वहाँ से। तो ये ये भी इनका Primary Function है कि ये लोग अपना जो Deposits हैं उनको प्रोवाइड करते हैं लोन के लोन्स के रूप में। तो ये दोनों जो उनके डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और प्रोवाइड करना लोन या फिर ग्रांट करना लोन, इनके Primary Functions में आते हैं। इसके बाद में जो Secondary Functions होते हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये बहुत कम लोगों को पता होता है Secondary Functions. तो Secondary Functions, एक सेकेंड, Secondary Functions जो होते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके लिए, जानना जरूरी है। तो Secondary Function में आपका दो टाइप के काम होते हैं। सबसे पहला है आपका agency functions. Agency agency functions जो बैंक्स जो होते हैं बिजनेस होल्डर्स को जो देते हैं काम या फिर उनके लिए जो काम करते हैं, जैसे कि आपका बिल बिल ऑफ एक्सचेंज आपने सुना होगा, चेक्स का कलेक्शन होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज का कलेक्शन होता है, सिक्योरिटी एक्सचेंजेस होते हैं, बाई और सेल करना और सर्व करना एज अ कस्टोडियन। यहाँ पर ये सारे काम जो होते हैं वो बैंक्स करते हैं बिजनेस होल्डर्स के लिए या फिर शेयर शेयर मार्केट के लिए सारे काम किए जाते हैं। तो आपका Agency Functions में आता है। और बैंक्स जो है बहुत सारा सारे ये काम करते हैं। जैसे आपने सुना होगा कि आपने इंटर में पढ़ा होगा बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में। अगर आपको बिल मिलता है कोई बीपी या बीआर के रूप में मिलता है, बीआर के रूप में आपको बिल बिल मिलता है तो आप उसको भुनवा सकते हो कहाँ से, Bank से। तो ये काम कौन करता है, बैंक्स करते हैं अपने Agency Functions के रूप में। ठीक, इसके बाद में आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम General Utility Functions. इसके अलावा जो मैंने आपको तीन फंक्शन बताए हैं, एक्सेप्ट डिपॉजिट, ग्रांटिंग लोन और Agency Functions के अलावा जो भी काम होते हैं उसको सबको हम रखते हैं किस कैटेगरी में, General Utility Function. इसके अंदर आपको बैंक्स जो है बहुत सारी सुविधाएं देते हैं, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड की सुविधा, ई बैंकिंग सुविधा या फिर लॉकर की सुविधा, जो भी आपको इसके अलावा कोई भी सुविधा मिलती है वो सारी आपकी जनरल General Utility Functions के अंदर आती है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम हो जाता है Bank के। Bank हमारी फाइनेंशियल सेक्टर के लिए, फाइनेंशियल स्ट्रक्चर के लिए, देश की इकॉनमी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम करते हैं। तो इनका जो रोल है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है इस इस नज़रिए से देखें तो आप, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको कुछ जानने को मिला होगा। सो थैंक यू गाइस, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे चैनल को। Thanks for watching, God bless you all.